Jodo me dard hona, Jod suj jana, थकावट लगना, शाम होते होते ऐसा लगना कि हमारी काम करने की कोई एनर्जी नहीं है, शरीर पे rashaes Ana, अचानक बाल झड़ जाना, मुंह में छाले आना, ये सारे या ऐसे कोई लक्षण अगर आपके या आपके फैमिली मेंबर में है तो क्या ये Rheumatic Disease हो सकती है? आइए सुनते हैं Rheumatology या Rheumatic Diseases में क्या लक्षण हो सकते हैं पेशेंट्स के। मैं हूं Dr Sushant Shinde और Rheumatology India से हमारी कोशिश है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक Rheumatology के बारे में अवेयरनेस फैलाएं। इसके बारे में ज़्यादा सुनने के लिए ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अब देखिए, Rheumatology एक ऐसा विषय है जिसमें Autoimmune disease हो रही है, मतलब ऐसे डिसीज हो रही है जिसमें हमारी शरीर खुद को ही अटैक कर रही है। जब शरीर किसी को अटैक करे तो कैसे अटैक करेगी? हमारे शरीर में W B Cs, White blood cells, सफ़ेद खून पेशी है। अब ये डब्ल्यू बी सी का काम है खुद को बचा के रखना बाहर से आने वाले बैक्टीरिया या वायरस से। खुद को बचाने के लिए ये डब्ल्यू बी सीज एंटीबॉडीज बनाती है, साइटोकाइंस बनाती है। अब देखिए, ये बड़े-बड़े शब्द है बट इनका मतलब सिंपल है कि ऐसी कुछ चीज़ें हमारी शरीर बनाती है जो अटैक करती है। अब ये अटैक डायरेक्टेड होता है बैक्टीरिया या वायरस की तरफ। जब बैक्टीरिया वायरस को हम अटैक करके तोड़ देते हैं, नष्ट कर देते हैं, तो उस तरह से हम खुद को बचा लेते हैं। बट अगर यही इम्यून सिस्टम बैक्टीरिया वायरस के खिलाफ नहीं, खुद के खिलाफ एंटीबॉडीज बनाए तो उसे ऑटो एंटीबॉडीज कहा जाता है और बीमारी को Autoimmune disease कहा जाता है। अब ऐसे एंटीबॉडीज से या ऐसे डब्ल्यू बी सी से जब अटैक होता है और जख्म होना शुरू हो जाती है शरीर के अलग-अलग हिस्से में, उस जख्म को हम इन्फ्लेमेशन कहते हैं। दो शब्द जो बहुत सिमिलर से साउंड करते हैं बट दोनों का मतलब बहुत अलग है। जब बाहर से कोई वजह हो, जैसे कि बैक्टीरिया वायरस जिससे हमारे शरीर को नुकसान हो, हम उसे इन्फेक्शन कहते हैं। बट अगर शरीर खुद ही ऐसी जख्म करे, हम उसे इन्फ्लेमेशन कहते हैं। अब Autoimmune diseases ये इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर्स है। अगर इन्फ्लेमेशन शरीर के अलग-अलग हिस्सों में हो सकता है तो उसके लक्षण अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरीके से सामने आ सकते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे कॉमन लक्षण से। सबसे कॉमन लक्षण होता है जोड़ों में दर्द, क्योंकि अटैक जोड़ों में होता है और उसे हम इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस कहते हैं। अब अगर इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस हो रहा है तो उसमें से सबसे कॉमन नाम है रूमेटॉइड आर्थराइटिस। ये किसे होगा? ये यंग महिलाओं में देखा जाएगा, मिडिल एज महिलाओं में देखा जाएगा, कभी-कभी पुरुषों में भी देखा जाएगा। जब रूमेटॉइड आर्थराइटिस या इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस की शुरुआत होगी तो उस समय जोड़ों में, खासकर हाथ के जोड़ों में सूजन आना, जोड़ लाल हो जाना, सुबह उठ के स्टिफ होना, ये लक्षण शुरू होंगे। इसी के साथ पेशेंट्स को बहुत बार थकावट महसूस होती है। याद रखना जरूरी है कि जैसा इन्फेक्शन में फील होता है, अगर आपको बुखार आए तो बुखार क्यों आता है? क्योंकि इन्फेक्शन में जब बैक्टीरिया वायरस आ रहा है, शरीर उससे लड़ रही है, इस लड़ाई के चक्कर में आपको बुखार आ रहा है।
अब अगर शरीर खुद से ही लड़ रही हो तो भी उसी तरह की लड़ाई हो रही है जिसे हम इन्फ्लेमेशन कहते हैं, और पेशेंट्स ऑफ रूमेटॉइड आर्थराइटिस उन्हें एग्जैक्टली वैसा ही फील होता है। थकावट, हल्का हल्का बुखार, काम करने का मन ना करना, ये सारे Autoimmune disease के लक्षण। रूमेटॉइड छोड़ के और भी आर्थराइटिस हो सकते हैं, जैसे कि सोराइटिक आर्थराइटिस, जिसके लक्षण काफी सिमिलर होते हैं, बट उसमें स्किन में सोराइसिस के दाग होते हैं। ये सोराइसिस के दाग बहुत बार स्काल्प माने बालों में होते हैं, कान के पीछे देखे जाते हैं, हाथों पे देखे जा सकते हैं या पैरों पे देखे जा सकते हैं। इन दागों में खुजली मचती है और ये सफेद रंग के दाग होते हैं। बहुत बार सोराइसिस परिवार में, फैमिली में एक नहीं एक से ज्यादा सदस्य में भी हो सकता है। एक तीसरा टाइप का आर्थराइटिस है जिसमें हाथ और पैर नहीं बट रीढ़ की हड्डी में इन्वॉल्वमेंट हो सकता है। रीढ़ की हड्डी को हम कहते हैं एक्सियल स्केलेटन या सेंट्रल स्केलेटन। ये एक्सियल स्केलेटन में जब तकलीफ शुरू होती है उसकी शुरुआत बहुत बार रीढ़ के सबसे निचले हिस्से से, जिसे सैक्रोइलियक जॉइंट कहा जाता है, वहां से होती है। और ऐसे वक्त में पेशेंट्स को सुबह उठते ही कमर में दर्द महसूस होता है। सुबह उठ के ऐसा लगता है जैसे कमर जकड़ गई हो। ऐसे लक्षण धीरे धीरे बढ़ते हुए कमर से बैक तक और बैक से अपर नेक तक आना शुरू होते और ऐसा हो सकता है कि इस वजह से पेशेंट पूरी तरह से जकड़ गया है। ऐसी तकलीफ को एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस कहा जाता है। एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस ये भी एक इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस है, बट ये ज्यादातर पुरुषों में या मैं कहूंगा लड़कों में देखा जाता है, बिकॉज उम्र बहुत कम होती है, 15 साल से लेके 25 साल के बीच में ज्यादा से ज्यादा पेशेंट्स में इसकी शुरुआत देखी जाती है। अब अगर किसी को कम उम्र में कमर जकड़ रही है, दर्द हो रहा है, तो उसे जरूर सोचना चाहिए कहीं ये इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर तो नहीं। अच्छा, जोड़ों की तकलीफ, इसके बाद स्किन में तकलीफ आ सकती है। स्किन में एक बात तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं कि सोराइसिस के पेशेंट्स को तकलीफ हो सकती है, बट एक और सीरियस बीमारी है जिसे कहा जाता है S L E, systemic lupus erythematosus. S L E एक ऐसी बीमारी है जो मैं कहूंगा वन ऑफ द डेंजरस बीमारी है। मैं आपको डराना नहीं चाहता हूं, बट डेफिनेटली वार्न करना चाहता हूं, अगर आपके केस में या आपके परिवार में किसी को एस एल ई का डायग्नोसिस हुआ है, जल्द से जल्द रूमेटोलॉजिस्ट को मिलिए। तो होता क्या है एस एल ई? एस एल ई में पेशेंट्स के लक्षण यूजुअली स्किन से शुरू होते हैं, जैसे कि चेहरे पे रैशेज आ जाना, हाथ और पैर पे रैशेज आना, बाल झड़ जाना, बालों में पैचेस आ जाना। ये पैचेस लाल होते हैं, सोराइसिस के सफेद थे, ये लाल होते हैं और इनके साथ पेशेंट्स को बहुत बार बुखार होता है। बुखार इतने समय तक रह जाता है कि कभी-कभी डॉक्टर्स जो डायग्नोज नहीं कर पाते, तो शुरुआत में लगता है कहीं टाइफॉइड तो नहीं, कहीं टीबी तो नहीं। कुछ बार हम देखते हैं कि इसकी दवाई भी चल चुकी है और फिर भी पेशेंट ठीक नहीं हो रहा, और फिर ख्याल जाता है कहीं ये एसएलई के लक्षण तो नहीं। जब एसएलई होता है पेशेंट्स को Jodo me dard भी होता है, मुंह में छाले आते हैं, बुखार के साथ अंदरूनी ऑर्गन्स में भी तकलीफ आना शुरू हो सकती है। और one of the serious organ is kidney. जी हाँ, एसएलई में किडनी पे अटैक हो सकता है। ये जो हम बात कर रहे हैं इन्फ्लेमेशन की, अगर ऐसा इन्फ्लेमेशन किडनी को हो तो उसे टेक्निकल नाम है नेफ्राइटिस, और जब एसएलई ऐसा नेफ्राइटिस करे तो उसे कहा जाता है lupus nephritis, one of the serious complication of rheumatic disease.
जब ल्यूपस नेफ्राइटिस होता है तो शुरुआती दौर में सिर्फ पेशाब में प्रोटीन आना शुरू होता है और ये पेशेंट को नहीं पता होता because इसका कोई लक्षण नहीं है। जब तक आप रूमेटोलॉजिस्ट को या एक्सपर्ट को ना मिले और वो इसकी टेस्ट ना कराए, पता ही नहीं चल सकता कि आपके पेशाब में प्रोटीन आ रहा है। और अगर पेशाब में प्रोटीन ज़्यादा आए तो वो किडनी को परमानेंट डैमेज भी कर सकता है। SLE is a serious disorder. Kidney के साथ साथ एक और सीरियस ऑर्गन जो इन्वॉल्व हो सकता है वो है ब्रेन रिलेटेड डिसीजेस, जिसमें स्पाइनल कॉर्ड, नर्व्स या ब्रेन में इंजरी हो सकती है। एसएलई के पेशेंट्स को बहुत बार ये सिम्टम्स एक के बाद एक आते रहते हैं और जब बहुत हो जाते हैं तब रूमेटोलॉजिस्ट के पास पहुंचते हैं because इसका अवेयरनेस ही कम है। Rheumatoid arthritis, ankylosing spondylitis, psoriatic arthritis और एसएलई ये कॉमन बीमारियां हैं। बट एक और बीमारी के बारे में बात करना चाहूंगा जिसे कहते हैं सिस्टमिक स्क्लेरोसिस। अब इसके लक्षण कुछ एसएलई से मैच करते हैं, जैसे कि स्किन में कुछ तकलीफें आना शुरू हो जाती है, जैसे कि स्किन टाइट होना शुरू हो जाती है, खास करके हाथों की स्किन जो है, चमड़ी जो है वो टाइट होने लगती है। बट एक खास लक्षण होता है सिस्टमिक स्क्लेरोसिस का जिसे कहा जाता है रेनॉड्स फिनोमेना। क्या है ये रेनॉड्स फिनोमेना? इसमें खून की नसों में तकलीफ आती है। अगेन इन्फ्लेमेशन हो रहा है जिसके वजह से खून की नसों को तकलीफ हो रहा है, और जब इन खून की नसों को तकलीफ हो रहा है जिसे ब्लड वेसल कहा जाता है, जब ऐसे व्यक्ति ठंडी में जाते हैं या एसी में बैठते हैं या फिर फैन के नीचे बैठते हैं, ये नसें अचानक से सिकुड़ जाती है। अब अगर नसें सिकुड़ जाए तो जो ब्लड सप्लाई है वो रुकने लगता है। ब्लड सप्लाई अगर ना हो तो हाथ, पाँव, नाक या कान के एरियाज पहले सफेद पड़ सकते हैं और अगर बहुत समय तक खून ना पहुंचे तो नीले पड़ सकते हैं। इस तरह से अगर किसी के हाथों का रंग बदल रहा है सर्दियों में तो उसे कहा जाता है रेनॉड्स फिनोमेना। और रेनॉ फिनोमेना ये एक प्रोमिनेंट सिम्टम है सिस्टमिक स्क्लेरोसिस का। अगर ये इग्नोर किया जाए, अगर इसकी तरफ नजरअंदाज किया जाए तो खून इतना कम पहुंच सकता है कि हाथ और पैर में गैंग्रीन, माने वो उंगली पूरी तरह से काली पड़ के टूट सकती है, अपने आप टूट के गिर सकती है। ये सीरियस समस्या है और जो प्रांत ऐसे है जहां पे बहुत सर्दियां होती है, खासकर वहां के पेशेंट्स ने बहुत केयरफुल रहना चाहिए। सिस्टमिक स्क्लेरोसिस में एक और लक्षण होता है, वो होता है ईसोफेगस, मतलब फूड पाइप का। पेशेंट्स को बहुत बार खाना निगलने में तकलीफ हो सकती है या खाना खाने के बाद खाना ऊपर आना शुरू हो जाता है रात को सोते समय। पेशेंट्स को कभी-कभी सांस में तकलीफ हो सकती है क्योंकि लंग्स में बीमारी फैल सकती है, जिसे कहा जाता है इंटरस्टिशियल लंग डिसीज। अब इतने सारे सिम्टम्स हैं, आप सोचिए इस वीडियो में आप लगभग सारे ही ऑर्गन सुन चुके हो। ऐसा क्यों? क्योंकि रूमेटिक डिसीजेस, रूमा इस शब्द का मतलब है खून में फैलने वाला। ये बीमारियां इम्यूनिटी की बीमारी और इम्यून सिस्टम की रीच सब जगह है, तो अगर इसे सही समय में डायग्नोज किया गया तो इसे रोका जा सकता है। हमारा काम है इस इन्फ्लेमेशन को जल्द से जल्द रोके। समझिए ये इन्फ्लेमेशन का मतलब है आग लगना। अगर आग को टाइम में ना बुझाया गया तो बहुत नुकसान हो सकता है और इसका काम करेंगे रूमेटोलॉजिस्ट। तो अपने नज़दीक के रूमेटोलॉजिस्ट को जल्द से जल्द मिले। अगर आपको इनमें से कोई भी सिम्टम्स हो और आपको कोई डाउट हो, प्लीज़ रूमेटोलॉजिस्ट से डिस्कस करें। और अगर आपको लगे कि हम आपके किसी सवाल का जवाब दे सकते हैं तो प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में डालिए। Thank you so much. नमस्कार, जय हिंद।